Hello guys, welcome back to my channel DAAWAT. तो चलिए आज मैं आप लोगों के साथ cake material की जो मैंने अभी दो या ढाई महीने में जो शॉपिंग की है वो आप लोगों के साथ शेयर करना चाहूँगी गाइस। मैंने कुछ नया cake material का या केक बनाने के लिए जो भी सामान लगता है वो मैंने कुछ ख़रीदा है। पहले भी मैंने इससे पहले भी दो या तीन वीडियोस cake material पे शूट किए हैं, शायद वो भी आप लोगों ने देखे होंगे। तो ये जो नया सामान मार्केट में आया है इसकी कीमत क्या है, use कैसे होता है और आपको कहाँ से ये ख़रीदना चाहिए, जैसे कि ऑनलाइन ख़रीदना चाहिए या होलसेल शॉप से, या आप लोग लोकल शॉप से इसे ख़रीद सकते हैं, वो भी मैं इसमें आप लोगों को बताने वाली हूँ। क्योंकि इसी में से कुछ सामान ऑनलाइन बहुत ज़्यादा महंगा मिलता है तो होलसेल रेट में वो बहुत ज़्यादा सस्ता भी मिलता है। कई जगह पर कुछ सामान होलसेल शॉप में बहुत ज़्यादा महंगा है तो ऑनलाइन सस्ता है। तो कहाँ से क्या-क्या चीज़ें खरीदनी है कम से कम कीमत में, वही आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। तो चलिए फिर बहुत ही ज़्यादा काम का और यूज़फुल सा वीडियो होने वाला है, चलिए शुरू करते हैं। I hope video आपको पसंद आएगा। पसंद आएगा ना तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भूलिएगा। चलिए शुरू करते हैं। तो चलिए सबसे पहले मैंने यहाँ पर कुछ मोल्ड्स ख़रीदे हैं केक बनाने के लिए। तो यहाँ पर चार मोल्ड्स मेरे पास है अभी। तो यहाँ पर ये जो पहला मोल्ड आपको दिखा रही हूँ ये है मफ़िन का मोल्ड, या जो कप cakes हम लोग बनाते हैं छोटे-छोटे, उसका ये मोल्ड है गाइस। तो यहाँ पर छः कैविटीज़ है, छः कप cakes या मफ़िन्स आप लोग एक साथ में इसमें बना सकते हैं। इस तरह के ये जो लाइनर्स मिलते हैं ये इसके अंदर डालकर आप लोग बहुत ही आराम से ये मफ़िन्स बना सकते हैं। कटोरी में या छोटी-छोटी जो घर की कटोरियाँ होती है उनमें बनाने की ज़रूरत नहीं है। तो आप लोग इस तरह से ये जो, अ, मोल्ड है ये भी ख़रीद सकते हैं। ये मैंने कहाँ से ख़रीदा है गाइज़, ये मैंने ऑनलाइन ख़रीदा है। ये मैंने मीशो ऐप से ख़रीदा है। वन फिफ्टी रुपीज़ में ये मुझे मिला था, कुछ ऑफ़र चल रहा था तब मैंने ये लिया था। अगर आप लोग उसे, अ, लोकल शॉप से या होलसेल शॉप से ख़रीदना चाहते हैं तो दो सौ रुपये तक उसकी कॉस्ट पड़ जाती है। दूसरा जो मोल्ड मेरे हाथ में है, यहाँ पर रेक्टेंगल या ब्रेड लोफ वगैरह बनाना चाहते हैं या इस तरह का लंबा सा टूटी फ्रूटी या स्लाइस केक बनाना चाहते हैं तो इसके लिए इसका use होता है गाइस, ब्रेड्स वगैरह बनाने के लिए। तो ये भी मैंने ऑनलाइन ख़रीदा है वन फिफ्टी रुपीज़ में। ये मैंने अमेज़ोन से ख़रीदा था गाइस। और यहाँ पर आप मेरे हाथ में देख सकते हैं डॉल केक का ये जो केक मोल्ड है, ये मैंने लोकल शॉप से या होलसेल जहाँ पर केक का सामान मिलता है वहाँ पर से ख़रीदा है टू हंड्रेड रुपीज़ में। इसमें आधा किलो का एक किलो का केक आराम से आप लोग बना सकते हैं। तो ये भी एल्यूमिनियम का है। इसके बाद में आप लोग मेरे हाथ में ये हार्ट शेप का इस तरह का मोल्ड देख सकते हैं। इसमें बहुत ही खूबसूरत सा केक तैयार हो जाता है। तो यहाँ पर देख सकते हैं इसकी एम आर पी है वन फिफ्टी रुपीज़, लेकिन मुझे ये मिला है वन ज़ीरो नाइन यानी कि एक सौ नौ रुपये में। ये मैंने लोकल शॉप से ख़रीदा है जहाँ पर केक का सामान मिलता है। अगर आप इसे ऑनलाइन ख़रीदना चाहते हैं तो थोड़ा सा महंगा डेढ़ सौ या दो सौ रुपये में आप लोग इसे ख़रीद सकते हैं। तो इसे आप लोग होलसेल शॉप से ही खरीद सकते हैं, थोड़े से पैसे तो इसमें बच जाते हैं। यहाँ पर दूसरी चीज़ दिखाने वाली हूँ गाइज़, यहाँ पर मैंने टर्न टेबल ख़रीदा है, ये मैंने ऑनलाइन लिया है। तो इसके पहले मेरे पास जो टर्न टेबल था वो प्लास्टिक का था, लेकिन मैंने उसे चेंज कर दिया है। यहाँ पर ये जो हार्ड material है, शायद, एल्यूमिनियम भी नहीं है, थोड़ा सा स्टील टाइप ये material है, थोड़ा सा हेवी आता है ये टर्न टेबल। ये बहुत ही स्मूथली इस तरह से घूमता है गाइस, बहुत ही आसानी से आप लोग केक को डेकोरेट कर सकते हैं, उसकी आइसिंग कर सकते हैं। तो इसकी जो स्मूथनेस है या इसका जो स्पीड है, एक बार घुमाएंगे तो बहुत देर तक ये इस तरह से चलता है। तो आप लोग प्लास्टिक की जगह पर अगर ज़्यादा केक के ऑर्डर्स वगैरह लेते हैं तो इस तरह का ये जो टर्न टेबल है वो ख़रीद सकते हैं। ये मैंने मीशो ऐप से ख़रीदा है गाइस सिक्स फिफ्टी रुपीज़ में। से अगर आप अदर ऐप से जैसे अमेज़न वगैरह से ख़रीदते हैं तो थोड़ा सा महंगा मिल सकता है और होलसेल शॉप में भी 800, 900 या हज़ार भी इसके देने पड़ सकते हैं। तो आप लोग इसे ऑनलाइन थोड़ा सा चेक कर सकते हैं। इसके बाद ये स्पैचुला मैंने एटी रुपीज़ में लोकल शॉप से ख़रीदा है और इस तरह की स्ट्रेनर या छलनी मैंने वन फिफ्टी रुपीज़ में स्टील के जो सामान या बर्तन वगैरह मिलते हैं वहाँ से ली है। तो ये भी सामान केक बनाने के लिए यूज़फुल होता है। चलिए इसके आगे बताती हूँ मैंने क्या लिया है। तो यहाँ पर देख सकते हैं गाइस, कुछ मैंने ये चॉकलेट मोल्ड्स भी लिए हैं जिसमें हम लोग चॉकलेट गार्निशिंग्स बना सकते हैं, चॉकलेट्स बना सकते हैं। तो ये बहुत ही ज़्यादा ट्रेंडिंग सा मेरे हाथ में आप लोग ये चॉकलेट मोल्ड्स देख सकते हैं। इस तरह से इसमें ना चॉकलेट बॉल्स बनती है, बहुत ही बढ़िया से इसकी गार्निशिंग्स बनती है। चॉकलेट के ऊपर हम लोग डेकोरेशन कर सकते हैं। ये मैंने लोकल शॉप से ख़रीदा है। ये भी देख सकते हैं स्टार्स है इसमें इस तरह के। तो हम लोग इसी शेप के चॉकलेट्स बना सकते हैं। इसके बाद ये जो छोटे छोटे कैडबरी डेयरी मिल्क्स होते हैं उसके भी मैंने ये मोल्ड इस तरह से ख़रीदे हैं। एक साथ में यहाँ पर ये ट्वेल्व कैडबरी या चॉकलेट्स हम लोग बना सकते हैं। तो इसकी प्राइस है गाइस फोर्टी रुपीज़। सिर्फ फोर्टी रुपीज़ में मैंने ये मोल्ड ख़रीदा है। ये दोनों जो ब्राउन आपको दिख रहे हैं ये फोर्टी फोर्टी रुपीज़ के हैं और जो रेड बॉल वाला है वो मैंने सिक्सटी रुपीज़ में ख़रीदा है। अगर आप लोग इसे ऑनलाइन चेक करते हैं थोड़ा सा महंगा या वन ट्वेंटी या वन थर्टी रुपीज़ में आप लोग ये खरीद सकते हैं। तो लोकल शॉप से ही खरीदिएगा क्योंकि ऑनलाइन थोड़ा सा महंगा है। इसके बाद बड़े काम की चीज़ है गाइज, हमें सब लोगों को ये पसंद है डॉल केक बनाना। तो इसके लिए लगते हैं ये डॉल केक के टॉपर या डॉल टॉपर्स बोल सकते हैं आप लोग इसे। ये भी आप लोग होलसेल शॉप से खरीद सकते हैं क्योंकि ऑनलाइन बहुत बहुत ही ज़्यादा महंगे हैं। तो आप लोग जहाँ पर cake material का सामान खरीदते हैं वहाँ से इसे ले सकते हैं। तो चलिए इसके प्राइजेस मैं बता देती हूँ। तो सबसे पहले जो मेरे हाथ में यहाँ पर दिख रहा है आपको, इसकी प्राइस है गाइस फिफ्टी रुपीज़। सिर्फ फिफ्टी रुपीज़ में मैंने इसे ख़रीदा है। ये छोटी वाली जो डॉल है इसके साथ ये फ्रॉक भी आता है, जो स्विमिंग पूल थीम का जो केक आता है उसके लिए मैंने ये ली थी। ये भी फिफ्टी रुपीज़ की है। इसका प्लास्टिक जो है गाइस ये थोड़ा सा हल्का material है, यानी कि बहुत अच्छे material की ये नहीं बनी है। तो ये सिर्फ थर्टी रुपीज़ में मुझे मिला है। और ये आप लोग मेरे हाथ में देख सकते हैं, इसकी प्लास्टिक क्वालिटी बहुत ही अच्छी है। तो ये मुझे फिफ्टी रुपीज़ में मिली है। थोड़ा सा प्लास्टिक material अगर अच्छा है तो आपको थोड़ा सा ज़्यादा पैसा उसके लिए देना पड़ता है। देख सकते हैं इसका प्लास्टिक material और इसका तो जो हल्के फुल्के प्लास्टिक material की बनी होती है वो थोड़ी सी सस्ती भी होती है। तो अगर आप लोग ऑर्डर्स लेते हैं तो आप लोग इस तरह के टॉपर्स ले सकते हैं। होलसेल शॉप से ही आप लोग इसे ले सकते हैं क्योंकि ऑनलाइन बहुत ज़्यादा महंगे मिलते हैं। और इसके बाद हमने यहाँ पर डार्क कंपाउंड और वाइट कंपाउंड चॉकलेट लिया है। तो ये भी मैंने cake material का होलसेल रेट में जो शॉप है वहाँ से ख़रीदा है।
तो ये डार्क कंपाउंड चॉकलेट आप लोग गार्निशिंग के लिए चॉकलेट ट्रफल बनाने के लिए यूज़ कर सकते हैं। इसकी प्राइस यहाँ पर है one thirty five rupees, half K G का ये पैकेट मिलता है डार्क कंपाउंड का। तो ये मैंने जहाँ से ख़रीदा है गाइस, वहाँ पर मुझे ये वन थर्टी रुपीज़ में, यानी कि फाइव रुपीज़ उसने थोड़े से कम कर दिए हैं। और इसके बाद ये वाइट कंपाउंड चॉकलेट है गाइस, ये थोड़ा सा महंगा आता है। तो इसकी प्राइस यहाँ पर दिख रही है आपको टू थर्टी या टू फोर्टी कुछ तो है। तो लेकिन मुझे ये जहाँ पर से मैंने ख़रीदा है वहाँ पर वन नाइन्टी रुपीज़ में, यानी कि ट्वेंटी या थर्टी रुपीज़ उन्होंने कम कर दिए थे। तो अगर आप लोग इसे ऑनलाइन ख़रीदना चाहते हैं तो बिल्कुल भी एम आर पी से कम वो लोग नहीं लेते हैं और जो शिपिंग चार्जेस है वो भी रहते हैं। तो आप लोग इसे लोकल शॉप से ही ख़रीद सकते हैं और थोड़ा सा बार्गेन कर सकते हैं गाइस, क्योंकि ना इसके प्राइजेस जो है एम आर पी से थोड़े से वो कम कर देते हैं। अगर आप थोड़ी सी बार्गेनिंग करते हैं तो आप लोग ज़रूर बार्गेनिंग करके इसकी कीमत थोड़ी सी कम कर सकते हैं। इसके बाद फिर से मैंने यहाँ पर छोटी मोटी जो चीज़ें होती है केक डेकोरेशन के लिए वो यहाँ पर ली है। तो ये इस तरह का गर्ल टॉपर मिलता है केक के ऊपर लगाने के लिए। इसके बाद आप लोग साइड में गर्ल की फ्रॉक भी बना सकते हैं, बहुत ज़्यादा खूबसूरत केक बनता है। यहाँ पर हैप्पी एनिवर्सरी का भी टैग है, कुछ और भी है मेरे पास हैप्पी बर्थडे के, लेकिन वो मैंने कहाँ पर रखे मुझे याद नहीं अभी। तो ये भी टॉपर्स आप लोग ले सकते हैं, ये भी मैंने लोकल मार्केट से ख़रीदे हैं। तो ये जो गर्ल का है ये थर्टी रुपीज़ का है और हैप्पी एनिवर्सरी का फोर्टी रुपीज़ में मिला है। और यहाँ पर कुछ नाइफ्स मैंने लिए हैं, तो ये ट्वेंटी रुपीज़ में ट्वेल्व यानी कि ट्वेंटी रुपीज़ पर डज़न मिलते हैं, यानी कि एक या डेढ़ रुपये में एक चाकू या नाइफ़ आप लोगों को मिल जाता है। इसके बाद यहाँ पर छोटे-छोटे ये हैप्पी बर्थडे के टैग्स हैं, तो एक रुपये में या दो रुपये में आप लोग इसे ले सकते हैं, पर डज़न ये मिलते हैं। यहाँ पर कुछ हैप्पी न्यू ईयर्स के हैं, ये दस या बारह पंद्रह रुपीज़ पर डज़न आपको मिल जाते हैं गाइज। एक या दो रुपये में एक टैग आप लोगों को मिल जाता है। तो इस तरह से ये टैग्स भी यहाँ पर है। इसके बाद मैंने यहाँ पर ये बहुत ही ज़्यादा ट्रेंडिंग से गोल्डन बॉल्स लिए हैं। इसका एक पैकेट ही मिल जाता है, इसमें आपको छोटी मोटी साइज़ के ट्वेल्व यानी कि बारह बॉल्स मिलते हैं इस तरह की। ये आप लोग चाहे तो चॉकलेट से भी बना सकते हैं, मोल्ड से, लेकिन ये अभी बिल्कुल आर्टिफिशियल मिल रहे हैं, कुछ तो मेटल के हैं ये। तो ये आप लोगों को फिफ्टी रुपीज़ में मिल जाएंगे। ये सिक्सटी में बताया था, लेकिन बार्गेनिंग करके फिफ्टी रुपीज़ इसकी प्राइस उन्होंने लगा दी थी। तो ये भी चॉकलेट के ऊपर अगर आप लोग डेकोरेट करते हैं तो केक बहुत ही ज़्यादा बढ़िया सा हो जाता है, बिल्कुल भी उसे और ज़्यादा डेकोरेशन की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो ये भी आप लोग ले सकते हैं। ऑनलाइन बहुत ज़्यादा महंगे हैं तो लोकल शॉप से ही आप लोगों को इसे ख़रीदना है।
इसके बाद स्वीट्स या डिज़र्ट।
ऊपर डालने के लिए या मीठी चीज़ों के ऊपर डालने के लिए थोड़ी सी पिस्ता कतरन भी मैंने ली है। ये टू हंड्रेड रुपीज़ में मुझे मिली है, हंड्रेड ग्राम्स है। यहाँ पर टूटी फ्रूटी का एक पैकेट लिया है, ये ट्वेंटी रुपीज़ में मिला है। और यहाँ पर कुछ ये आइसक्रीम कप्स है गाइस, तो ये मैंने थर्टी रुपीज़ में इतने लिए हैं। वन रुपीज़ पर आपको ये कप मिल जाता है। यहाँ पर ये मफिन्स या कप cakes बनाने के लिए भी लिए हैं, ये ट्वेंटी रुपीज़ में मुझे बारह दिए हैं। तो आप लोग यहाँ पर ये भी ले सकते हैं। कुछ ये लाइनर्स है, पेपर लाइनर्स या कप cakes बनाने के लिए लाइनर्स यूज़ होते हैं गाइस।
तो इसका तो पूरा पैकेट भी आप लोग खरीद सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पर एक एक या दो दो डज़न इसके लिए है। तो ये थर्टी या फोर्टी रुपीज़ में मुझे मिले हैं, बहुत ज़्यादा महंगे नहीं हैं। तो इसके बाद मैंने यहाँ पर कुछ स्प्रे कलर्स या पाउडर कलर्स जो आते हैं वो भी लिए हैं। तो ये भी मैंने लोकल शॉप से ख़रीदे हैं, क्योंकि ऑनलाइन इसकी प्राइस बहुत ज़्यादा हाई है, तो आप लोग वहाँ पर बार्गेनिंग भी नहीं कर सकते हैं, तो आप लोग इसे लोकल शॉप से ही ख़रीद सकते हैं। तो यहाँ पर ये एकदम ब्राइट रेड जो रोज़ फ्लावर का कलर होता है, ये पाउडर स्प्रे मैंने लिया है लोकल शॉप से। इसकी प्राइस आप लोग दे सकते हैं दो सौ रुपये है, लेकिन मुझे ये वन सिक्सटी रुपीज़ में मिला था। इसके बाद मेरे हाथ में जो ब्लू कलर की बॉटल है ये मुझे वन सिक्सटी रुपीज़ में मिली है। सेम प्राइस है इसका भी। गोल्डन शेफ नाम का ये जो स्प्रे कलर मिलता है ये वन सिक्सटी रुपीज़ का है। पिंक का भी वन सिक्सटी का है, लेकिन ये गोल्डन और सिल्वर जो कलर्स मिलते हैं ये थोड़े से महंगे होते हैं। तो यहाँ पर ये गोल्डन डस्ट और ये जो सिल्वर है इसकी प्राइस आप लोग देख सकते हैं फोर फिफ्टी रुपीज़ है। ट्वेंटी फाइव ग्राम्स इसमें ये पाउडर आता है, फोर फिफ्टी रुपीज़ इसकी प्राइस है, लेकिन ये मुझे थ्री हंड्रेड में मिला था। दोनों बॉटल थ्री हंड्रेड की सिल्वर और थ्री हंड्रेड की गोल्ड। तो ये आप लोग लोकल शॉप से ख़रीदते हैं तो इसकी प्राइस थोड़ी सी आप लोग कम या ज़्यादा कर सकते हैं गाइस। तो आप लोगों को थोड़ी सी बार्गेनिंग करनी है। ये कुछ स्प्रिंकल्स मैंने यहाँ पर लिए हैं, ये डोनट्स के ऊपर डालने के लिए फिफ्टी रुपीज़ में, जो छोटी बॉटल है सिल्वर की वो सेवेंटी रुपीज़ में, और यहाँ पर ये थर्टी या फोर्टी रुपीज़ में एक डिब्बिया आप लोग ले सकते हैं। अलग अलग शेप की, अलग अलग कलर्स के ये स्प्रिंकल्स मिलते हैं। थर्टी या फोर्टी रुपीज़ में एक डिब्बी आपको मिल जाती है। तो यहाँ पर ये भी सामान है, ये भी आप लोग लोकल शॉप से ही खरीद सकते हैं। इसके बाद मैंने यहाँ पर ये केक कलर्स लिए हैं, पेपिलॉन के हैं, बहुत ही बढ़िया इसका रिजल्ट है गाइस। तो यहाँ पर ये कुछ इसेंस है, पेपिलॉन के इसेंस या फ्लेवर्स, और कुछ कलर्स है, लिक्विड कलर्स यहाँ पर है। तो इसके अंदर दस दस बॉटल्स आती है गाइस। तो टू फिफ्टी रुपीज़ में एक पैकेट आपको मिल जाता है। अगर आप लोग इसे लोकल शॉप से ख़रीदते हैं तो थोड़ा सा बीस या तीस रुपये आपको कम कर देते हैं। तो ये मुझे प्रमोशन में मिली थी। तो ये कलर्स मैंने पहले भी यूज़ किए हैं। यहाँ पर आप लोगों को मैं ये फूड कलर्स दिखा रही हूँ, देख सकते हैं दस इसके बॉटल्स है। आप लोग शरबत बनाने के लिए, आइस गोले बनाने के लिए या केक के लिए, आइसक्रीम्स बनाने के लिए ये जो दस कलर्स का सेट आता है, ये इसकी प्राइस टू फिफ्टी होती है। आप लोग इसे ऑनलाइन चेक कर सकते हैं, नहीं तो आप लोग इसे cake material shop से भी खरीद सकते हैं। बहुत ही बढ़िया से रिजल्ट्स है इन सारे कलर्स और इसेंस के। इसके बाद मैंने उसी शॉप से कुछ और भी चीज़ें खरीदी है, जैसे कि वैनिला फ्लेवर का premix, cocoa powder, milk powder और यहाँ पर कुछ वेफल्स भी खरीदे हैं। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर आपको वैनिला प्रीमिक्स दिखा रही हूँ।
तो ये मुझे टू हंड्रेड रुपीज़ पर के जी मिला है। आप लोग फाइव के जी का भी बैग खरीद सकते हैं या पूरा बीस किलो का भी जो पैकेट होता है वो भी उन लोगों के पास है। यहाँ पर ये कोकोआ पाउडर है तो ये एक किलो का कोकोआ पाउडर का पैक आता है आपको फोर फिफ्टी यानी कि चार सौ चालीस रुपये में एक किलो कोकोआ पाउडर आप लोग इस तरह से खरीद सकते हैं। आइसक्रीम्स में या cakes बनाने में, प्रीमिक्स बनाने के लिए use कर सकते हैं। बहुत ही अच्छी क्वालिटी की ये कोकोआ पाउडर है तो ये भी एक किलो का पैकेट चार सौ चालीस रुपये में मिला है। यहाँ पर ये हाफ़ के जी का मिल्क पाउडर का पैकेट है, ये मुझे वन ट्वेंटी रुपीज़ में मिला है, यानी कि टू फोर्टी पर के जी आपको ये मिल्क पाउडर मिल जाती है। लूज़ मिल्क पाउडर है ये, चाहे तो आप अदर ब्रांड्स के भी use कर सकते हैं। इसके बाद ये जो वेफे मिलते हैं या वेफल्स मिलते हैं केक के ऊपर डेकोरेट करने के लिए, ये इसकी एम आर पी प्राइस है गाइज़ वन एटी रुपीज़, लेकिन इसकी जो प्राइस उन्होंने बताई है वो नाइन्टी रुपीज़ में मुझे ये दिया है, ये पूरा जार। तो इस तरह से आप लोग ये सामान ऑनलाइन से ज़्यादा होलसेल शॉप से ख़रीद सकते हैं, लेकिन उसे कहाँ से ख़रीदना है वो भी मैं आपको लोगों के साथ शेयर करूँगी। उसका जो एड्रेस है वो मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रही हूँ, तो आप लोग इसे Maharashtra के जो Aurangabad या संभाजीनगर अब जिसे कहते हैं वहाँ पर एक शॉप है गाइज, वहाँ पर बहुत सारे शॉप्स हैं, तो आप लोग वहाँ पर जाकर ये सामान खरीद सकते हैं। अलग-अलग शॉप में विजिट करके आप लोग कम से कम कीमत में ये सारा सामान बहुत ही अफोर्डेबल कीमत में ख़रीद सकते हैं। तो उसका एड्रेस, उनका फ़ोन नंबर, सारी चीज़ें मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोगों के साथ शेयर की है, तो वो भी आप लोग चेक कर सकते हैं। तो ज़रूर आप लोग भी वहाँ पर जाकर ये सामान ख़रीद सकते हैं। तो ये सामान ख़रीदिए। I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा, हेल्पफुल लगा होगा। तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक और हमारे DAAWAT चैनल पर अगर आप नए हैं तो इसे सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। चलिए गाइज, मिलते हैं इसी तरह के एक नए से हेल्पफुल से वीडियो के साथ। तब तक के लिए thanks for watching, take care, bye bye.